इसे करते हैं क्या इससे पैसे कमा जा सकती है क्या इसे कोई भी कर सकते हैं या कुछ भी सेल कर सकते हैं किस टाइप का ने अफ्टी करना चाहिए ताकि हमें सेल आए क्या तो आपने बहुत बहुत सुना होगा इसे कोई बहुत जादा बज है इसका मार्केट में कि आपने देखा को यूटॉब पर हर जगा देखो NFT, NFT, NFT NFT है क्या? क्या इसे कोई भी कर सकता है? क्या ये business एक अच्छा model है? क्या इसमें invest करना या create करना सही है या नहीं है? तो आज बात करने वाला हूँ इस पर, तो सबसे पहले NFT जब आता है दिमाग में तो यार आता है non fungible token, या non fungible होता क्या है? fungible है क्या? तो fungible को जानने के लिए पहले मैं सर्च कर लेता हूँ, you know, जब simple way में समझाने वाला हूँ, easy way में, NFT के बारे में, तो यार videos पर continue देखना एंटर देखना बहुत मज़ा आने वाला, एदम best example देकर समझाने वाला हूँ, एदम easy समझ में आने वाला आपको, अगर नहीं भी समझ में आया है अभी तक, तो, right NFT के बारे में समझाओ तो फिर fungible, जानते है, fungible है क्या, fungible के meaning देखता हूँ, है क्या तो जब मैंने search कहा fungible के meaning तो आप देखो, यहाँ पर क्या लिखा हूँ, replaceable by another identical item, right तो इससे यह पार चलता है क्या fungible का meaning है, वह है replaceable अब बट अपने को क्या यहाँ पर है non-fungible, means non-replaceable ऐसा item, ऐसा कुछ ऐसा चीज, यूनिक चीज, जो की non-replaceable है, आप बलो, यार, non-replaceable कैसा हो सकता है, example दो मुझे अब बताओ, non-replaceable ऐसा यहाँ, कोई भी यूनिक चीज, जो की एक ही बना हो, दूसरा ही नहीं है, ऐसा पीस, या कुछ आपके पास, ऐसा कुछ आपके पास भी collection होगा, जो यूनो, आपके ही पास है, होता है सब collector कर रखते है, यूनो, होता है किसी पास, music का कुछ इंस्ट्रुमेंट होगा, या बाइक का कुछ आइटाम होगा, फोन होगा, जो भी चीज है, यूनिक होना चाहिए, एक पिक्स होगे आठ होगे, ऐसा कुछ आपके पास, कई घर पे होगे, ऐसा, रइट, कि यूनो, ऐसा आठ जो एक ही बना हो, आपके आपके पास ही है, यूनिक चीज, यूनिक पीस, तो परफेक्ट जाम पर अगर मैं नॉन फंजेवल का दूँ, तो आपने देखा होगा, 2011, 2011 के वल्ड कप में, जिससे अमेजोनिक 6 मारते हैं, लास्ट बोल पे, जब विनिंग रन होता है, विनिंग क्योंकि वो उनिक है, बैट तो बहुत सारे हैं, बहुत सारे सॉर्स लगे होंगे, बहुत सारे 6 लगे हैं, बट वो जो 6 था, 2011 में, वर्ड कप में, विनिंग रन, वो क्या था, यूनिक था, वो एक ही होगा, तो मुझे रखता है, जो बैट है, वो भी एक non-replaceable हो सकता है, non-replaceable, non-fungible अपका हो गया, एक bad भी हो गया, जो MS धोनी के पास है, या, तो क्या है, MS धोनी के पास है, या I think कहीं पी रखावा होगा, वो इस थी बात है, so hope कि आपको non-replaceable, non-fungible है, वो आपको समझ में आ चुगा होगा अब, मुझे comment बताओ कि आपको कितने को समझ में आ गया, non-fungible, easy way में, right, simple way में समझो, बहुत ही unique piece होना चाहिए, एक ही हो, या आपके पास भी हो सकता है, में भी आपका कोई, you know, आपके पास कुछ ऐसा जाते है, right, क्योंकि उनके पास unique चीज है, आपके पास भी हो सकता है, बहुत पुलाने जवाने में जाओगे, यार, दादा, you know, ancestor के जवाने में, बहुत सारे जब बैक जाओगे, हो सकता हो उनके पास कुछ ऐसा unique item हो, जो कि अभी है नहीं, उनके पास ही है, वो आपके घर पे भी हो सकता है, तो ये किसी के घर पे भी हो सकता, non-replaceable चीज है, right, non-fungible, इसी को बोलते है, non-fungible, non-replaceable, simple है, अपको समझ में आ गया होगा, right, अब चलो समझते है, token है क्या, token जो word आपने सुना होगा, non-fungible समझ में आ गया, token समझते है, token को भी Google में सर्च करो, तो Exchange for Goods आप समझो, इतना समझो, बस, token है आपने सुना होगा यार, कभी line में कुछ खाने के लिए होगा, या कोई ticket लेने के लिए होगा, या कहीं पर जाना होता है, तो कभी token लेना होता है खाने के लिए, FAST FOOD खाते हो, कहीं पर जाते हो या कहीं पर जाते हो, तो कुछ ऐな आ क्या हो पहले तब मैं आपको दूँँगा token system भी होता है कई वार तो token समझो थोड़स उसको you know relate कर सकते हो यहां से भी token उसको ही बोलते हैं simple यहां पर भी होता है क्योंकि यह blockchain यहां पर जो है digital world में blockchain आपने सुना होगा blockchain होता क्या है blockchain समझो इसी का ही token क्या है उसका ही पार्ट है तो आपको वहां से समझ में आएगा तो transfer of money between two people without a bank called blockchain यहां पर जो money transfer होता है simple समझो अगर मैं हूँ मतलब मैं किसी और को पैसे आपको पैसा पे कर रहा हूं राइट मैं bank के थूरु पे पैर कर रहा हूं आपको PTM के थूरु Google पर, I'm Comm Relance और Keith Pay, मैं Pay कर रहा हूं यह दो bank के बीच में transfer हो रहा है money obviously भीर बथ है तो यहां पे क्या हो रहागी आपके पास record हो सकता है एंड मेरे पास record होगा bank मेरे bank के पास आपके bank के पास transaction के बीच में जो हुआ है और किसी के पास नहीं है किसी third person के पास नहीं है बस मेरे और आपके बीच में transaction हुआ है भी और आपके bank जो है उनका record कर रखा है बट किसी और के पास नहीं है information कि आपने transaction कितने का किया है कितने पैसे हैं आपके पास तो डेटर वल में क्या हो था blockchain दुनिया में यह आने वाय टाइम का future है राइट ब्लॉक्चेन ट्रास्फरों मनी विट्विन टू पीपल विटाउट बैंक कॉल ब्लॉक्चेन सिंपल यह समझो तो इसमें क्या concept आया यार कि अगर मेरे पास मुझे कुछ पर्चेस करना था अब यहां पर पैसी को हटा दो पैसी को भूल जो थो देर के लिए यह जो है इसका साही लोग पूरे दुनिया मतलब लग जाएगा मुझे चेक करने के लिए इसमें क्या होता है ब्लॉक्चेन में मैं बता तो टोकेन के लिए तो इसमें क्या होता है कि एक ओनर नहीं होता है मतलब ओनर तो एक ही होगा बट इसमें क्या होता है जो रिकोर्डर होते हैं में कि सबके publicly visible होता है सबके सामने record जो इतनी भी transaction है आपके यहाँ पर क्या था ऐसे हम आउट ही दुनिया में देखा जाए तो अभी यूरो बस दो बैंक के बीच में transaction record होड़ा है यहाँ पूरी दुनिया के सामने record होड़ा है transaction आप कितने क्या आपके पास कितने है नहीं है क्या purchase कर रहे हो पूर दुनिया के सामने visible है record होड़ा पूरा transaction अगर मुझे माइक लेना है तो जैसे मैं buy करने जाता हूँ 20 token के लिए पहले सब मिलके चेक करेगा इसके पास है भी नहीं है ऐसे fake रहे है इसके पास है भी या नहीं यह 20 token जिस अब यहां पर क्या हो गया और NFT आयक हूँ क्यों कि आपको समझ में आगया हो token का मामला blockchain क्योंकि simple blockchain को समझो तो transfer of money between two people without a bank called blockchain simple agreement मैं सम्झाने की क्योशिjigalka तो इसी तरह है कि यहां पे क्या होता है कि अठ्छा इभला token है या नहीं है यह प्रचेस करने क्से पहले है आपके पास एड़ों कंगे आप पैसे है तोके हैं आपके पास देना इलीजबल हो पकेश्छ नहीन है 20 टोकेन आपके पास let's let's say आपके पास 10 टोकेन 20 है नहीं पर्चेस कैसे करोगे इसको तो आपको डिस एप्रूब कर दिया जाए का मतलब आप पर्चेस नहीं कर सकते चीज को जब कुछ पर्चेस करते हो सब के सामने होता है विजीवल एंड रिकॉर्ड हो जाता है लाइफ आपका है इसको मैं copy या मैं चुरा नहीं सकता हूँ या मैं credit खुद नहीं ले सकता हूँ अगर आपका है तो आपका authenticity भी आपका ही होगा सारो कुछ है इसमें यह बर्चा है तो concept यहीं आया कही बार आप देखाऊगा कि किसी और की चीज को कोई लोग यूज कर लेते हैं ख तो मतलब NFT concept समझो ऐसे ही है और NFT आप बात है कि किस टाप के NFT हो सकते है क्या image हो सकता है हो सकता है बिल्कुल हो सकता है क्या गिफ हो सकता है जो अपने देखाऊँ को छोटी से 2-3 second की वीडियो या जो इमेज होते हैं वो भी हो सकता है क्या कुछ भी हो सकता है क्या music हो सकता है क्या कुछ ऐसा song हो सकता है क्या कोई ऐसे videos short videos जो कि एक ही बना हो एन उसके honor आपको कुछ भी possible है बट सीफ एक्जामपल यह है कि यूनिक होना चाहिए एंड उसके आपके पास ऐसा होना चाहिए कि राइट आपके आपका ही है यह बहुत यूनिक पीस है इसके इसका दूसरा copy नहीं हो सकता है करिएट सिंपल समझो कि NFT क्या है कि ownership को प्रूब करने के लिए कि आपका हाँ यह जो है मेरा प्रॉड़क्ट है मेरा है इसका honor मैं ही हूँ आपको सारा credit मिलता है सिंपल यह समझो कि record होता है पूरी दुनिया के सामने NFT में इसमें कोई ऐसा नहीं कि कोई चोड़ी कर सकता है या कोई एडिट कर सकता है इस चीज को डेटा को कोई एडिट नहीं कर सकता है इसमें पूरा सेक्योर रहता है और पूरा credit आपको मिलता है तो credit ownership का सब को आपको मिलता अगर आपको कुछ product है तो यह बहुत अच्छा तरीका है अभी तर तो आपको ही समझ में आने वाला है अब बहुत सारे question आता होगा दिमाग में क्या इसमें पैसे कमाये जा सकते हैं क्या क्या 10 लाग तक earn करी जा सकती इससे 10 you know month क्या possible है इसा क् के future है क्या करनी चाहिए कि नहीं तो मैं बता दो कि अब इसका बस create हो है मार्केट में and I think काफी लोगों मैंने देखा है इससे बहुत पैसे कमा रहे है तो मैं क्या बोलता हूं जो मेरी माइंड कहती है क्या स्टार्ट करनी चाहिए अब ऐसा नहीं कि ज्यादा invest कर दो मैं ब दो यूनों loss का loss का एक factor कवर हो जाएगा earning मेरेट profit में convert हो जाएगा क्योंकि जो अवेसी बात अब creating का सोचो जब तो अब इससी बात है पास कुछ यूनिक है तो यार बहुत पैसे मिल सकते हैं आपको मैंने कई देखा होगा आपने भी देखा होगा आप न्यूस पढ़ते हो आर्टिकल्स बढ़ते हो देखते हो बहुत सारे इस लोग है जो कितने क्रोड में भी सब्सक्राइब करें अब मैं बताने वालों आपको कहां से कैसे स्टार्ट करना है सो बने रहना वीडियो में वीडियो में क्या सीखा अभी तक मुझे कमेंट में चाहिए अब जिसे हमें बन में घ़ाना को सब्सक्राइब के कहने हैं पॉल्डवीय वह एक जीशन करते हों बड़े लेवल पर इसमें होता है कि blockchain के दुनिया में transaction जो होता है जयतने भी करोगे में आप पबलिक लिए वगर सब लोग देखेंगा आपका transaction अच्छा इसके पास इतने token में इसने भाइ किया पूरा दुनिया देखेगा आपका transaction उसको बोलता है blockchain अब चलो क्या-का यहां पर प्रडॉक्स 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 प्रड जब मैंने सर्च किया जो मुझे तो एजी लगा एंड तो यू नाम का है यह देखो यह वाला इसका अपने नाम सुना भी होगा काई वीडियो में भी देखा होगा काफी लोग एक्जामपल लेते हैं इस चीज का क्योंकि यह थोड़ा सिंपल है समझाने में भी एंड इसको हमिए चुछ हशो भी है ससों लगता है तो यहां पर कर चाहित मैं चुनल कई कर सकते हो फिच मैं चलु है गी chcia जां आप बहुत आ रहे हैं तो अभी टॉप पे हैं जो लोग चल रहे हैं जो लोग जादा आप देखो यहां आठ में देखता हूँ कुछ है है चलो फिर देखता हूं इसको क्लिक करके ब्लू टी क्लिका हुआ है वेरिफाइड क्रेटेड वा जैक अब देखो इसने नाइज आइटम को रखा रखा है और सेविन इतना फ्रोपाइस इसको इथेडियम बोलते हैं एथेडियम रेट अभी देखाता हूं आपको एक्जाम लेता हूं इसने खुछ से क्रियेट कर रखा है और इसी बात है यह सब पॉसिबल है क्रियेट करना अगर आप चाहोगा तो कुछ भी क्रियेट करना कुछ भी यूनिक रोना चाहिए और आप अब देखो सेल एंड जैने वरी एतना आवर्स इसने सेल कर रखा है यह जो 50 3DM इसका है अब दौर में देखोगे तो 1,56,000 फोट तो आप देख सकते हो कितना पैसे आपन कर सकते हो राइट अब देख सकते हो इसको बाय करने के लिए इतने पैसे पे करने पड़ेंगे इस बस आर्ट के लिए तुच्छे सी आर्ट तुच्छे सी ड्रोइंग है यह आ बोर्ड में स्कुल के टाम बोर्ड में हम ऐस से इस इससे ड्राइंग कर दिया कर देथे कुछ भी बना एक रहा तैट उनिक सा बन जाता था तो आप भी थुरह से दिमा लाग तो नएफ ती में थुरह सा मैनत करोंगे तो दिमाल आके यूनिक होना चाहिए है या कर सकते हो क कुछ मैं तो बोलूंगा सीखना चाहिए बज है मार्केट में तो यह सब को ट्राइ करने चाहिए क्या जाता है क्या पता आपके विए इतने चल गए है आपकी गाड़ी आप पैसे कमा सकते हो है अच्छे खासे आपके आ सकते हैं 10 लैक तो कमाई सकते हो अगर ऐसा हो गया तो मैं तो मिनिम मतारों इंडिया के एक और आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत सारे कुछ हैं आपको यूजडी प्राइज इतना है फ्लोर डिफ्रेंस अगर मैं यहाँ पर पूरा डिटेस आपको समझमा आ जाता है तो कंटेक्ट एड्रेस ब्लॉक्चेन इथेडियम देखर इसके फोर मन्स इगो फोर मन्स इगो फ़रम जैक्र तुब एक कोई दुसरा वांगर है डेट अब देखर बहुत सारे से हां पे कर सकते हो मतों यहाँ से बाई कर सकते हो। आप create करने का मालो suppose कि आपने आपने देखा इससे बाय कर सकते हो यहां से इस तरह से जाके आप के पास कुछ ऐसा है जो unique piece है आपके पास उसको सेल करना चाहते हो कोई भी फोनमेट पर है तो आप यहां पर create पर जाओगे अब यहां पर क्या और you need Ethereum wallet to use currency कोई भी आपनेट मार्केट प्लेश को करने के लिए वालेट को चाहिए होता है यहाँ पर यहाँ बाय करने के लिए token होना token जहां पर होगा आपका बाय करते हो तब और आपको टोकेन में आएगा और इसी बात आपके महाप पर इप कर सकते हो यह तो इसमें क्या होगा लोग आपको टोकेन होगा कलेक्ट आप कुछ बाइभी कर सकते हो का अचेन में और और जाथ होगा सीवाद राइड़ी सबस्क्राइब कुछ आपको ओर पर खकारती हैं तो सुच्श मेंुनिक हो अचीं सबस्क्राइब था चैन्स बहुत करlerde सबस्क्राइब ए temos अचे़्ष होने होगत विए पिर यहां एंट के बाड़े में भी जो लोग Tele指 प्राय करनी के लिए हैं भी की सुक्षwegen कर रहे हों भी यौज इमिर निवन की करनी के दाइत लिए। आम मैंने में क्या आपको लगा में समयाये इसने फोर में इसने के दूंक वेडिये से सब्सक्ते चल्च है धिर ऑन हरे blockchain की दुनिया आने वाली है मुझे सेखता है कहीं जाने वाला हैंmedim एन्फटी रहने वाला है तो अभी स्टार्ट कर सकते हो अच्छा टाइम है शीख सकते हो यह लॉर्ण data लर्ण कर सकते हो यह सार कुछ तो में भी आप कमाना स्टार्ट करो तो बहुत अच्छा होगा आपके लिए भी तो स्टार्ट करो कोई भी चीज़ यूनिक है तो मुझे अध्या स्टार्ट करने ही चाहिए आपको एक मैं सिंपल फॉर्मिट आपको समझाया मैं भी आप समझ ऑगे को हिए तो सब्सक्राइब कर Parks एगान को सब्सक्राइब कर देना कि अब कर चाहिए जाना के और को मुझे सम्झाए सकत्तु मैं सिंपल है में सम्झानकी कोसा दिए तो नेक्स वीडियो में तो तो अपना ख्याल पना टेक एक्सन राइट नाओ